सो दोस्तों, हाल ही में OnePlus brand ने अपना एक नया स्मार्टफोन लॉन्च किया है, OnePlus Nord CE 2 5G। और दोस्तों बहुत ही जल्द OnePlus अपना एक और बजट रेंज के स्मार्टफोन लॉन्च करने वाली है, जो कि दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको इसके फुल स्पेसिफिकेशन आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, इंटरेस्टिंग लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। सो दोस्तों OnePlus एक बजट रेंज के स्मार्टफोन लेकर के आने वाला है बहुत ही जल्द इंडिया मार्केट में, जिसमें आपको 6.7 इंच की OLED display देखने को मिल जाएगी, punch hole display, 120 hertz screen refresh rate के साथ आपको ये डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। 16 M colour reproduction, 900 nits की ब्राइटनेस लेवल, 401 ppi की आपको पिक्सल डेंसिटी देखने को मिल जाएगी और साथ ही में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी आपको इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले में देखने को मिलने वाली है। डिस्प्ले तो दोस्तों बहुत ही बेहतरीन आपको इस बजट रेंज के स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं फोन की परफॉर्मेंस कैसी होने वाली है, प्रोसेसर क्या देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों इसमें आपको MediaTek Dimensity 810 की प्रोसेसर मिलेगी, नंबर ऑफ कोर आपको 8 देखने को मिल जाएगी, आर्किटेक्चर 64 बिट और माली की तरफ से आपको जीपीयू देखने को मिलने वाली है। एक बजट रेंज की स्मार्टफोन होने वाली है, बट गेमिंग एक्सपीरियंस दोस्तों आपकी इसमें बहुत ही बेहतरीन देखने को मिल जाएगी। हाई से हाई ग्राफिक्स गेम जो है आप इस पर हाई से हाई सेटिंग पे प्ले कर सकते हैं, आपको कहीं पे भी लैग देखने को नहीं मिलने वाली है, हीटिंग इशू भी आपको इस स्मार्टफोन के साथ देखने को नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं फोन की स्टोरेज वेरिएंट की और एंड्रॉइड वर्जन की। तो दोस्तों फोन आपको दो रैम वेरिएंट के साथ देखने को मिलने वाली है, सिक्स जीबी रैम और एट जीबी की रैम वेरिएंट देखने को मिल जाएगी। स्टोरेज वेरिएंट भी आपको दो देखने को मिलेगी, वन ट्वेंटी एट जीबी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी की स्टोरेज वेरिएंट आपको देखने को मिलने वाली है इस स्मार्टफोन के साथ। सो वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर कर लीजिएगा, ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैमरे की। तो दोस्तों इसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाली है, जिसमें आपकी प्राइमरी सेंसर जो है वो 50 मेगापिक्सल की होने वाली है, सोनी I am x seven double six की आपको सेंसर देखने को मिल जाएगी। बाकी की दो कैमरे की जो है जानकारी सामने निकल करके नहीं आई है कि कितने मेगापिक्सल की आपको सेंसर देखने को मिलने वाली है। फ्रंट की अगर दोस्तों बात कर लें तो 16 मेगापिक्सल की सेल्फी व वीडियो कॉलिंग के लिए आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलने वाली है। सो गाइस फोन में अगर गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छी होने वाली है तो आपको जो है बैटरी बैकअप भी अच्छी होनी चाहिए। तो पैंतालीस सौ मिली एम्पियर की बैटरी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है, जिसे चार्ज करने के लिए 67 वॉट की fast charging in the box आपको देखने को मिल जाएगी। सो फाइनली दोस्तों फोन लॉन्च कब होने वाली है और किस प्राइस रेंज पर लॉन्च होने वाली है, तो दोस्तों मार्च के एंड तक में आपको चाइना के अंदर इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया जाएगा। अगर प्राइस रेंज देख लिया जाए तो आपको six G B RAM one twenty eight G B storage variant की जो प्राइस होने वाली है अप्रॉक्स फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। सो गाइस इंडिया के अंदर आपको जो है अप्रैल के लास्ट वीक तक में देखने को मिल सकती है और प्राइस रेंज आपको वन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा जो है इसमें देखने को मिल सकती है। Approx forty two थाउजेंड तक जो आपको इंडिया मार्केट में देखने को मिल सकती है। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो दोस्तों अगर आप लोगों को पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर कर लीजिएगा ताकि हम वीडियो अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए दोस्तों अब आपसे मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।